हेलो जोस्तों मेरे नमें अन्ज शुमन और आप देख रहे हैं एबी स्टूडियो के हिंदी यूट्यूब चैनल आज किस वीडियो में हम बात करेंगे निकॉन के मेरे लेस कैमरा किस तरह से करेंगे आप अपडेट तो मैं आपको बता तो निकॉन ने जैट सिक्स जैट सेवन एंड जैट फिफ्टी तीनों के लिए फामवेर अपडेट रिलिस कर दिया जिसमें काफी सारे मेजर चेंज़ किये गए हैं तो आपके पास अगर जैट सिरीज क कोई भी कैमरा है जैसे कि जैट सिक्स जैट सेवन एंड जैट फिफ्टी एक फुल फ्रेम डर्लेस कैमरा है एक एक एपीसे सेंसर का क्रॉप सेंसर कैमरा है तीनों के लिए फामवेर अपडेट हो चुके हैं रिलीज जिसमें काफी सारे मेजर चेंज़ किये गये हैं इस पर तो तीनों ही कैमरा जो निकोन जैट सिरिस के हैं उसको आप कर सकते हैं बाड़ी ही आसानी से और चंद मेंड़ों में अपडेट तो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो और आपको बताते हैं Z6, Z7, Z50 को किस तरह से कर सकते हैं अपडेट अपडेट करने के लिए कुछ चीजों का आपको धियान में रखना जरूरी है आपके कैमरा के बैटरी होने चाहिए 100% चार्ज आपके मेमरी कार्ड में जो भी आपका डाटा है जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसको आप अपने बैकप ड्राइब में या फिर किसी भी हाड ड्राइब में सेव कर लें कैमरा के मेमरी कार्ड को कैमरा के अंदर ही फॉर्मेट कर लें यह तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जिसका आपको धियान रखना बहुत ज़्यादा जिरूड़ी है सबसे पहले आप गूगल में सर्च कर लेंगे निकान फॉर्म एर अपडेट तो सबसे पहला जो आप्शन आपको दिखेगा निकान डाउनलोड सेंटर का उसु कर लेना है ओपन यहाँ पर आपके पास काफी सरे आप्शन्स अवेलिबल हो जाते हैं जैसे कि प्रोड़क्ट नेम के हिसाब से आप सार्च कर सकते हैं पर कैमरा को या फिर आप उसके नीचे देखेंगे सार्च वे प्रड़क्ट कैटेगरी का आप्शन है है आप प्रोड़क्ट कर सकते हैं जिस कैमरा को आफ डेट करना चाहते हैं आप इसी प्रोसरस को यूज़ करके नीकॉन के किसीभी DSLR या मेररलेस किसी भी कैमरा को अपड़िट कर सकते हैं तो हम करने वालेएं अपडेट नीचौन के Z सीरिज smack को जो कि एक मिर जैस सिस्टम ये Nikon की official website है तो यहां से download करने में कोई भी problem आपको नहीं होने वाली है बढ़ते हैं आगे select करते हैं mirrorless को category के option में उसके बाद option आजाता है सब category का, sub category का option में आपको कर लिना है Z series को select, उसके बाद आप को हो जाता है choose a product product में आप जो भी camera on करते हैं जैसे कि Z50, Z6 या Z7 कोई भी camera आप on करते हैं उसके option को select कर सकते हैं हम करने बाले है Nikon Z6 को update तो कर लेंगे Z6 को select और अब देखे Z6 का page open हो गया है पहला option आजा था आपको उस manuals का Z6 related काफी सारे manuals आप यहां से download कर सकते हैं read कर सकते हैं download करके आप देख सकते हैं काफी सारे multiple options हैं जिसको आप easily download करके read कर सकते हैं आप चलते हैं उपर चलते हैं firmware का option में यहां पर देखेंगे Z6 का firmware available है पिछली वार जो Nikon ने firmware update रिलिस किया था वह था 18 February 2020 को जो था version 3.00 लेटेस्ट वर्जिन जोकी 27 2020 को हुआ है release जिसका firmware वर्जिन का नाम है 3.10 तो यह है Nikon Z6 का latest firmware 3.10 जोकी 27 2020 को हुआ है release और यह है version 3.0 इसके बाद आप view download page पे क्लिक करेंगे और next पे जो आपके पास अपन होगा वो हो जाएगा Windows और Mac दो operating system का option यह आप वो देता है तो कोई भी laptop या computer अगर आप own करते हैं अगर आप Windows system है तो आप Windows select करेंगे अगर आप Mac OS पे काम करते हैं जैसे कि Apple का क्यों भी product आप यूज करते हैं या पर Apple का Macbook या iMac को भी आप आप यहां से रिड़ाउट कर सकते हैं आप देख सकते हैं काफी सारे जो major changes है वो इस बार किये गए हैं आप इसको आसने से रिड़ करका समझ सकते हैं पुराने वर्जन में क्या क्या अपडेट में changes हुए थे वह सारे चीज़े भी आप यहां से फिल अगर आपका system करता है तो ही आप upgrade कर पाएंगे अपनी camera के firmware को next option है हमारे पास updating the camera firmware यहां से भी रिड़ाउट कर सकते हैं step by step जो सब्सक्राइब करने वाले हैं उस सारे step से यहां पर लिखे हुए है आप उसको भी बड़ी ही आसानी से read कर सकते हैं और समझ सकते हैं जो भी language आपको समझ में आता है फिलाल यहां पे English में लिखा हुआ है most of the people आजकल English तो समझे सकते हैं बहुत आसान भासा में यहां पर लिखा हुआ है तब वीडियो का इंट तक देख लिए यह कोई भी step आप से छूट ना जाए कि अगर आप updating के process में कोई भी option मिस कर जाते हैं तो यह आपके लिए एक problem बन सकता है कि सबसे नीचे अगर आप यहां पर आएंगे आपको कर लेना है एक से प्रॉड कर लेना है डाउनलोड या प्रॉक्ष्ट नटीट पॉंट टून एम्बी की फाइल होने वाली है जिसका कर लेंगे डाउनलोड फाइल हमारी हो चुकी है डाउनलोड और यह एक जिप फोल् प्रॉड करता है कि मेमरी काड को इंसाट करके कैमरा कर लेंगे आउन और आप चले जाएंगे मेन्यू के आप्षिन में जाने के बाद इस तरह का आप्षिन आपको देखने को मिलेगा आप चले जाएंगे सेटिंग्स में और फॉम्वेर वर्जन का यहां पर आप्शन लेंस का फॉम्वेर 1.00 अविलिबल है भी में अमरी काड को फिर से फॉम्ट कर लेते हैं क्रॉस चेक करने के लिए फॉम्वेर वर्जन को दुबारा से चेक कर लेते हैं C और LF, LF मतलब लेंस का फॉम्वेर, C मतलब कैमरे का फॉम्वेर 3.00 & 1.00 कैमरा हो कर देते हैं पर प्रद आपने app अपने डाउनलोड कि इस और लेने इसको कर लेना है victims अन्य और यहां पर देखेंगे फाइल यहां धियंदेर्द में वाले चीज्ज मतले में क्या है यह फाइल का जो टाइप है वो .bin होना चाहिए, यही फाइल जो है, वो update फाइल है, जो आपके camera को update करने में help करेगा, इस फाइल को आप सेड कर लेंगे, कर लेंगे copy, open कर लेंगे आपके memory card के folder को और इसका root folder में simply उस फाइल को पेस्ट कर देंगे तेकि फाइल हो चुका है पेस्ट विंडो कर देते हैं close Mac computer में जाके आप safely अपने memory card को कर लिए एजेक्ट आप चलते हैं हमारे camera के उपर camera में दुबारा से memory card कर देते हैं insert camera कर लेते हैं switch on switch on करने के वाद आप जाएंगे firmware version में तो यहां पर देखिए update का option आ चुका है आप सिंप्ली update का option पर क्लिक करेंगे और आप दिखा रहा है 3.00 से 3.10 में आपके camera को update कर देगा update होने में थोरह सा time लग सकता है इसलिए आप त्यान रखेंगे आपके camera का battery 100% चार्ज होना चाहिए sometime से ज्यादा time ले लेता है तो camera की battery डाउन नहीं होनी चाहिए या फिर camera बंद नहीं होना चाहिए जब तक तो आप देख सकते हैं camera हो चुका है update इसको simply turn off कर देंगे firmware वर्जन चेक करेंगे c में आगे है 3.10 जो भी update का file था उसको delete कर सकते है camera से इससे कोई भी problem नहीं आएगा और camera को दोबारे से कर लेते है format और आप आपक camera हो चुका है update आप simply दोबारे से settings में जाके चेक कर सकते है firmware वर्जन update हुआ है या नहीं firmware वर्जन camera के लिए जो latest available है वो है 3.10 इस वीडियो में इतने ही दोस्तों आए आपको clear हो गया होगा किस तरह से आप कर सकते हैं update अपने camera के firmware को और आप जरूर से जरूर अपने camera के firmware को update कर लीजी और जो भी latest system Nikon ने रिलीज किया है जर्ट जर्ट सीरिस के camera के लिए उसको आप असानी से यूज कर सकते हैं तो जर्ट सीरिस के camera के firmware के साथ साथ Nikon ने उसका mount adapter आता है mount adapter जिससे हम Nikon के जो native DSLR के lenses है जो कि पुराने lenses है उसको भी adapter के साथ mount करके यूज कर सकते हैं adapter के लिए भी Nikon ने latest firmware update रिलीज किया है adapter को आप किस तरह से करेंगे update उसके बारे हम बात करेंगे अगले वीडियो में तो अगर आपको वीडियो में दे गई जानकर या अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे वीडियो को लाइक कर द झाल